गुरुदेवनुँश देवनुश जावशूं にोग लावीने रहें दिनेस भाई नी वाणी सांबढ़वानों आपने लाओं मुकी सके नी धनी बधी बेनो एवी चेके जने दिनेस भाई ने सांबढ़ए न थी। मूल मूल बिंदु वाली बातें कुछ बतानी का प्रियास करता हूं सभी बहने भाई खमर्शिती करके बेठे गायत्री मंत्र एक सांच एक सवड़ एक बात ओम भूर्भुवाहस्वाह तत्सवितुर्वारेन्यं भर्गोदे वस्यदी महि धियोयो नाहा प्रचोदयां आदर्णी मंचित और सभी सवराष्ट और गुजरात के कोने कोने से आई वे विश्यक्ति सुर्पा माता हूं बेनों देशुर्प भायों जो बातें आप सब को बताई जा रहे हैं कुछ बाही बहनों को तो थोड़ा आश्यर चिकित लग रही होगी बातें यहना जो बहनें गायति परवर के कारकमों में नहीं जाती होंगी अत्वा गुर्दय की विचारों से ज़्याद संपरक में नहीं रहे होगी उन बहनों को बच्चीयों को कुछ कुछ बातों में जरूर अटपटा लग रहा होगा कुछ आश्यरी की बाते लग रहे होगी यह सब क्या बोल रहा है क्या समझा रहे है क्या बता रहे है बात क्या कही जाती है इसका ज़्यादा महत्वनी होता है बात कौन कह रहा है इसका ज़्यादा महत्वनी होता है की आनद स्वच्छतागी बात, और समाजी से भी संस्थाओं ने बिए बताई चिकिछ ससाइस दे भी बताई और सरकार ने भी बताई लेकिन प्रधान मंत्री ने स्वच्छता पी बात की तुरंत सारे देश ने उसको हाथ मे ले लिया اور क्याकर मत-विश विश्विषतरवर, स क्या कही जा रही थी इसका ज़्यादा महत्व नहीं था बात कौन कह रहा है प्रधान मंत्र जी ने कहा है तो सब ने उसको पुरत अपने हाथ में ले दिया उसे प्रकार से बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ की बात कही तो पांस साल में बेटियों का अनुपाद 2014 में लड़क लेकिन आप परद್धान मंत्री जी ने पाता है तो स्वर्न उने छेल को रही though , वह बहुत महत्व होता पात किस Cyber कही जा रही है इसका महत्व होता है इस दृिष्टी से जो बातें बता ही हुआ्य है हम नहीं कह रहे हhu कहने वला हमारे पीछे बेठा है जो उपर आप देख रहे हैं परमदनी माताजी को, परमपुज गुर्देव को, वो ऐसा कहे गई कि बेटा ऐसा होने वाला है, आश्चरी होगा आपको, ऐसा परिवर्तर होने वाला है, ज्यादा दूर की बात नहीं करते हैं, आज के लगग सौ वर्ष पहले हमारा देश सब्सक्राइब करना दूर्ब केतले हैं कि लिए जबिन होगा देख से लिए कैथे प्रत्हों संपूर्ण के हम कि छोटे लोग्ते लोगों के सबने उनौनेश कोई वह पूछता siz किस जाती से हैं लगबख खतम हो गया मैं आपको समय कैसे कैसे बदलता जा रहा है इसके बारे फुड़ी बाते बताना चाहता हूं इस समय बहुत तेंज गती से बदल रहा है और ज्यादा लंदी बात में हमारे पूछ गुर्दयों कहते हैं कि बटा हर 12 साल में युग बदल कि 2000 में हम कैसे थे और 2000 के बाद 20 तक 2020 आते आते क्या क्या कैसे कैसे परिवर्टन हो गया एक युग बदल गया जिस गाओं में हम अपने गाओं जाते हैं मैं भी छोटी से देहात कर रहने वाला हूं मद्दप्रदेश में जिनके घरों में टूटी साइकिल नहीं होती थी व गुंजिला मकाम बना हुआ है क्या कह रहे हैं माको युग बहुत पेजगती से बदल रहा है और मैं एक बात और प्रत्रक्ष तर्ट सहीत कहता हूं मुझे चार दशक से तो मुझे थोड़ा सा भोश वाया है मैं देख रहा हूं 80 के दशक 90 के दशक 2000 के दशक और 2010 के दशक जी पास होती है तो उसमें बच्चिया है अटारीस पास होती है पचिस फैल दिखाए धेंगे पचिस पास दिखाब घृणे से दवी जहां और वैंबbaar धकल आने बले क्याम में बेहनों के उपरस्थिती भायों के प्रेक्षां ज़्यादा होती हैं। मिटर्कसित दे रहा हूं आपको। पढ़ाही में भी बता रहा हूं धर्म कर में बता रहा हूं। अपने काम के पुटी गंभीर्ता में भी बहने सब से आगे हैं। बहुई लोग तो इसी काम को अन्माने मंसे कर सक्टे लेकिन बहने कभी नहीं करते हैं हर काम को अगडे करीने से करते और चरित्र के क्षेट्रे में भी आज भी टीवी ओम देख लिजे आपको किसी बहान बेटी के बारे में कोई समाचार राहसा नहीं मिलेगा, किसी बहान बेटी के चरीतर पर कोई किसी पत्रगार ने अंगली उठाई हो, लेकिन लड़काओं के ओपर यांगली उपती पूरी-पूरी, इसका मतलब नारी जागरण सूक्षिन जगत में हो रहा है, मैं से देशनहीं विदेशों में भी जिनकी कीर्थी और याश्वेला है् ऐसे जलारम बापा कितने गरीब आद में सामाने भगते थे विचारे लेकिन एक लकुटी अर्था लकड़ी और जोली बस लकड़ी और जोली के आधार पर पुरा गुजरा सारे विश्वन प्रसिद्ध हो गया किसे मंदिर में आईसा नहीं लिखा यहां दान मत करना लगो अधर थे लेजैं से आहां काथ म में दयाम टैने शुर्ण करना लेकिन लेकिन बाहर ह माष्रा तो जिस व्णी में बापा जरारां पड़ा हूई हो जिस भूमे में झालाराम केड़ा है हो जिस भूमे में बापा सीता राम पहला हुए हो उस भूमे के नारियों को अभी बताना पड़ेगा कि आपके गरिमा क्या है आपकी गरिमा आप अच्छे से जानते हैं और खराएक आप करने खरतें ये मात्र जरूत ना नहीं है लेकिन आज राम क्रिष्ण गांधी बापा जलाराम बाफा सिटा राम बापा नरसिंग महता और सरदार वल्लबज पटे सहित महापूरश आपके घर में आंघंगान में नाचरा चाहते हैं खेलना चाहते हैं किलकरिया बना चाहते है आप उस गरिमा को ऎत परीए अब कौन सी बात करना है कौन सुर dar की हम चकर्म पड़ है कौन से अंटर्नेट के चकर्म पड़ है हम कैसे भूले इसको बताईए आप उच्जु गुर्दयों कहते पर गया पुराण में कि मनुष्य गौरोगरिमा भूल गया इसलिए भटक रहा है और इन आज हम भी भटक रहे हैं तो हम अपने सवराष्ट की गौरोगरिमा भूल रहे हैं इसलिए भटक रहे हैं यह तो गां लेकिन हमको गरीमा सवाजी पड़ेगी हमारी जीजी बोल लेती आदनिया दीना जीजी कि हली हेलिकाप्टर हवाई जहाज एक सुनिशित प्लेटफॉर्म पर आता है रेल गाड़ी सुनिशित पट्री पर आती है यह महापुरुष जल में लेना चाहते हैं मैं अपनी बात मैं शुरू से मने शुरू यहां से किया परमकुज गुर्दय नहीं लिखा है हम नहीं कहरें महाकाल व्योग प्रत्य अव्रतन प्रकिया नमा कुस्तक पढ़ लीजेगा पेज नमबर सेविटी टू पेज पर पुज गुर्दय लिगते हैं कि इन लिनो विश्व में जितने अवतार संत सुधारक शहीद विश्व में जहां कहीं भी पैदा हुए हैं वो सब एक साथ भारत भूमें भी पैदा हो चुके हैं कुछ उने जा रहे हैं और गुर्दय के शप्द क्या है कुछ उप्यूक नर्म नारियों के रजवीरी में प्रवेश कर चुके यह शप्द ह और कुछ ने जन्म ले लिया है वे कुछ आवरान धक करके बैठे हुए हैं समय आने पर अपना अवरान हटाएंगे और विश्व का मारदशन करने की क्षमता पैदा करने वाले देश भारत को महाप्शुक्ति की रुग में बनाएगे हो यह गुर्दय विश्व हैं पेज महापुर्श के बच्चे बच्चियां हैं और आपको बताने आए जो हमने शुरू में कहा था कि आपको आशीरवाद देने आए हैं कि परम्पु जो गुर्दय वो ऐसी सता धरती पर आई है जिनों ने आज की समगर समस्याओं का समाधान दिया है इतिहास में आज तक ऐसा आपला आत्मा की अमर्ता और से दुनिया वोगे सारे साहिति प्रूदय ने आज की समर्व समस्याओं करने वाला साहिती लिखा है इतिहास में आज तक ऐसा साहिती कर पैदा नियुक्त पहुंचाया और तक महापुर्श को पेदा नहीं हुआ है अब उस महापुर्श का हैं महान आत्मा हैं देवात्मा हैं रूप बदल करके आए अपना सुरूप नहीं बताना चाहती है ना बताना बताएंगी पुछ जो गुर्दयों कहते हैं बिटा सब करने के लिए इसलिए कही जा रही है कि हम आपनी गौरों गरिमा समझें जीवन धंगे बनाने का समय चल रहा है इतिहास में जो जो इतिहास हमें पढ़ा है अभी तक सीता का सावित्री का जहासी जिरानी का दूर्गा बती का बापा जलाराम का महात्मा गांदी का फर्दार व उन्हें पढ़ा है वो सुरा इतिहास आज हम बना सकते हैं ऐसे मोर्षे पर खड़े हम इस समय में नहीं जी रहे हैं हम लोगो जो पैसा कमानी का मकान बनाने का और गाड़ी खरीदने का और बैंक बैलेंस करने का और नोकरी और पैकेज के चक्रम पढ़ने का इस मात्र समय महत्त्मा गांदी जी के छोटी से बात में महत्मा गांदी जी को देखा तो उन्हों ने उस दिन से प्रतित पूछना चाहता हूं कि गांधी जी ने एक दोती त्याग दी जो क्या गांधी जी एक दोती त्याग ने से देश के सारे गरीबों को कपड़े मिल गए क्या नहीं मिले महात्विसका नहीं है महात्मा गांदी के ने व्यक्तिकत आदर्ष और सिध्धान्त का संकल के लिए इस व्यक्तिकत आदर्ष और सिध्धान्त ने महात्मा गांदी को मोहंदास करम गांदी को करम चंग गांदी को महात्मा गांदी बना है व्यक्तिकर सिध्धान्त आपका व्यक्तिकर सिध्धान्त क्या है? मैं बच्चों से पूछना चाहता हूँ, व्यक्तिकर सिध्धान्त क्या है? मैं उन बहरों से पूछना चाहता हूँ, आपने जीवन को वी सिध्धान्त बना कर हम चल रहे हैं, कि हमारे खानपन का ये सिद्धान्त होगा, हमारे पहनावई का ये सिद्धान्त होगा, हमारे दिंचरिया का ये सिद्धान्त होगा, हमारे विचार करनी की शेरी का ये सिद्धान्त होगा, हमारे परिवार का ये सिद्धान्त होगा, हमारे समात्त ये सिद्धान्त होगा, हमे कि आदिते हमारी बैटार गज़ता के लोट पर चलता रहाइंगार किस आधार पर गांदी के सिध्धान्त ने गांदी को दो हजार के नोट पर बैठाया हम आज सिध्धांत का जीवनजी हैं हमारा सिध्धांत होना है आट करने मोबाईल में जिटाना रिखन होना जांग जिस चीज को देखें जिसकों नहीं देखेंगे। मोबाईल में दूभ मैं चला है। हम हम बाले छोटी सी करें छोटी सी अच्छाईबी बोख सारे पिता है जो सब संब को अच्छा लगता है धेक हम इसे प्रकाश तो कुर्द यह स्थे लिखे excell comprangần हम दीये की भाति आपि आणके बनाना पड़ेगा हमको गांधी कि पार बताइए महिनिये आपको और आपको वेक्तिके सिधान्थ होना चाहिए, किसी को मत देखे, कल मेरे पास में भाई आये थे, हमारी जोस्रावेन के पुत्र, मेरे पास आये, भाई साथ हम लोग कुछ अच्छा करने जाते हैं, तो हमारे अपने कुटुम के लोग ही हमारा विरोध करते हैं, तो मैंने उस अब गाउं खत्म हुए, जंगल आया है, तो बाप के बेटे से का, बेटा, तू बैट गा, मैं पैदल चलता हूँ, अब आगला गाउं आया, तो आगले गाउं आले ने का है, इनको बेटे को शारवानी के जवान आदमी को, बुडे को पैदल चला है, और गवडे उपर ब दोनों बैटड़े, तो बोलें को निरदययों को शरा मानी क्याईं, दोनों ब्रहतऊ चलागे जैगिए, जान लेंकि पी इस समाज थो आगे चलोगे तो स्विंग से मारेगा, तीछे चलोगे तो लाक मारेगा और बराबर करेगा, और तो बराबरी करते हैं, यह तो यह आप निशा कहते थी ना कि आप कंपेर मत करिए और कंपेटिशन मत करिए अपने आपको और अपने कपड़े देखते हैं तो थोड़ा है और चरितर के ख्षेतर में आपने से घड़ी आदिशन से कंपेर अपने आपको करते हैं और चरितर के ख्षेतर में नीचे गिर रहे हैं कंपेर करिए मैं आपको खुलिया चैलेंज करता हूं कंपेर करिए इससे दन के ख्षेतर में अपने से गरीब से कंपेर करिए आप करना हो दो चरितर के शेत्र में करें किस्से मापुर्षों ने अच्छे लोगों एक हम करी आपको जीनका चरितर इतना अच्छा है तो मेरा जो तो बहुत होता है मैं ऊचा बनांगा चर्षम और फिर करेंसे करेंसे लेकिन शरकारत मत देखे आप इसी जीवें में शहार déjà जीवें अमीरी गरीबी का सुख दुख कोई माबढ़ होता है कोई आपके घर में सुक्षांती आजाए आपकी मानसिक्ता सकारात्मक बन जाए आप सिरिष्ट दिशा में बढ़ सकें महाकार की शक्ति और आशिवाद आपको प्राफ्त हो ऐसा परमपुजी गुर्दय ने बहुत बढ़ी आनुष्ठान इन दिनों दिया है आप अपने घर में क आल वर्ड गायतरी परवर का शॉट फाम है एडवी जीपी जैसे ही डाइनेजर के साइट डिखाई देगी उस साइट पर आपको इसका रेस्टेशन पता चल जागा गायतरी मंत्र के भाईभणी बता देगे एक अनुष्ठान होने जा रहा है एक अनुष्ठान होने जा र अभी इसी महीने से उसमें भागितारी करने के लिए कोई पैसे की खर्च करने ज़रोते हैं घर में कुछ आधना तों महुल बनाएं जैसे अपने घर में चोटा सा कलश पूजास्तली में स्थाफित करिए उसको उपर आम के पत्ते रखिए पानी भर दीजे गंगा जी का य आता शाम को स्थाफिक कर दिए थीस तारिख शाम वह सले ऑर कि चरुकर में पर तरणार हैस्ति के घर मिरेख करने में आपको बड़े संकत्तरिख से आपको नहीं में होता है तो फ्व पीचछ से रखते हैं आपको डेड़ मीटर दो मीटर का गड़ा कूदने के लिए के दिया जाए तो आप यहीं से एकदम से डेड़ मीटर का पैर नहीं रख सकते हैं आपको पीछे से रखना पड़ेगा दो चार से दस कदम पीछे जाएंगा फिर भाग करके कूदेंगे आप यह अनुष्ठान इस आप शाम को कर लिए सब्सक्राइब और पूजास तली परियर्टी आपने भोजन में अनुष्ठान में ब्रत में आपके ऊपर छोड़ा जा रहा है आप नमक भी छोड़ सकते चाहे तो या तो मिठा छोड़ सकते या खा सकते नमक मिठा भी खाते गया एक समय भोजन ले सक और हमारी गायते प्रतार की बहने उनके लिए कह रहे हैं कि आप बहने एक गायते प्रतार की बहन कम से कम दस भाई बहनों को सदर से बना इस अनुष्ठान का दस साधक खड़े करें दस से नीचे कोई कम न रखें क्योंकि हर जीले में 240 साधक हम तयार करने जा रहे हैं तो बारहा गुंटे का समूझ जब करना है, बारी बारी से, एक दिन के बस, बदल बदल के, किसी घर में दो बार नहीं करना है, एक ही बार बार, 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 सबेरे आट वेज़ी सामाड वेज़ी तक चाहें तो, इस अनुष्ठान से उनके घर में बूर्ज़ा बैदा हो, साथ ही साथ, इसमें और कοई अलग से नहीं, सबेरे प्रयास करीए, अब जो पूझा करने बैठे, तो आप के पूझा को अलग होने लिवे जिस कपड़ों में आप पूझा करने बैठे, तो सामान ने काम उसमें नहों, कि आप खाना भी बना रहे हैं, खेट भी जा रहे है जब करें नहीं पंधेंगे कफिले कपड़े हो जादा को प्रिये कपड़े के ब duale कि यहSabd के भी दधर के उन्धे निवेदन की यहादा रहें कि ध्ला कप्रा को ज्यादाब बैतरा को जादा में घुट ूद्ञ के अंदरas जल्द भी आज यह सा और इस वकार से बहुत सरल है, कोई ज्यादा कठीन नहीं है, खानपान के बाद बता दिए, इस दीख में कई व्यवधान आजाए, बहनों को प्राया महिने बर में पांच दिन के लिए व्यवधान आता है, तो ऐसे इस्थिते में पांच दिन आप आगे बढ़ा दीजिगा, पू आपको दिवंगत हो गए, दज़ बारा दिन का सुन्तफ हो गए, दज़ बारा दिन आपके बढ़ा दीजिगे, एक दो दिन के लिए घर से आपको कई महमानी में जाना पड़ा अचानक आपको, तो आप अपनी माला साथ में लेकर जाए, कलस घर में स्थाफित रहे, लेकि आप वहाँ जब कर सकते हैं, जिस माला को जब करते करते हैं, गलती से आपको कहीं इमर्जिंसे में खड़ा होना पड़ा, कि साथ दर्वाजा खोलना था, कि ऐसा तरना था, तो उस माला के फिर गिंती नहीं होगी, जिस माला को लेकर खड़े होगे, फिर गिंती नहीं होग आपके घर के जोबि कशाय कलम से दुछ है परिशाणिया है समस्या है वो सब दोर हो गीं सा तक इस कोई दाइन कोई डाइन करना के इसको ब्रह्मन भोज कराना इसको इसको आपको इसा लगता है किने खुछ दे summation लोग क युद्यान का लीरे आप जोद कुछ और बातावरान भी अनुकुल बने इसके लिए अनुस्थान करवाई गारा है अन्त में एक बात छोटी शी बता कर अपनी बात समात कर देता हूं कि आप सब भाईबाहनों को बगवान याद कर रहा है इसवर आपको कुकार रहा है कि बेटा आप हमारा माध्यम बनो हमारा काम करो श्रम मांग रहा है तो हम भगवान को रिराश न करें और इसके लिए किसी को कि घर छोड़ करके नहीं जाना है इतिहास के ऐसे महाफुरुष धरती पराज तक नहीं आया होगा जिसे आत्म कल्यान की इतनी सरल साधना बता दी हो कि आपको हिमाले की कंद्राओं में नहीं जाना पड़ेगा आपको गंगाजी की किनारे नहीं जाना पड़ेगा घर छोड़ कर कहीं जाना नहीं पड़ेगा घर में रहिए, परिवार में रहिए, समाट में रहिए थेती, बाडी, व्यापार, व्यवसाय, घर भी एस्टी का काम करते रहिए इसे में करते हैं आप आत्म कल्यान जोसे जीवन मुक्ती जैसे महान उद्देश को प्राप कतर सकते हो इसके लिए उन्होंने दो काम बता दिये बिटा आपको अपनी जीवन चरिया में थोड़ा परवर्दन करना पड़ेगा और अपनी जीवन चरिया अपना जो दिन बर की जीवन चरिया जिन चरिया इसमें थोड़ा सा परवर्दन करना पड़ेगा और थोड़ा सोर परवर्दन करना पड़ेगा इसलिए अंत में कहता हूँ एक महापुरुष ने कहा है कि कुछ भी नहीं असंभव होता कुछ भी नहीं असंभव होता जब संकल्प किये जाते हैं संकल्पों को जब साहस के गतिमे चर्ण दिये जाते हैं बाधाओं की क्या विसाथ रुख तूफान बदल सकता है बदला जाए दृष्टिकोन तो अरे इंसान बदल सकता है बदला जाए जिश्की तो उनको अरे जहान बदल सकता है धन्यवाद